हेलो बच्चों, आप सभी का मेरे YouTube channel the future classes में स्वागत है। आज हम पढ़ने जा रहे हैं force on current carrying conductor place in magnetic field. अगर किसी magnetic field, strong magnetic field में कोई करंट कैरिंग वायर को रखा जाए तो इस करंट कैरिंग वायर पे इस Magnetic field द्वारा फोर्स एग्जर्ट होगा, ठीक है। उसके बारे में हम आज देखेंगे। तो पहले हम देख लेते हैं करंट कैरिंग conductor क्या होता है। करंट कैरिंग conductor मतलब एक स्ट्रेट वायर अगर मान लीजिए है, ठीक है, इस, इस वायर में अगर करंट फ्लो हो रहा है तो इसे हम बोलेंगे करंट कैरिंग वायर, ठीक है। तो इस वर्ड का हम यूज करेंगे काफ़ी बार। तो जैसा कि हम पहले पढ़ चुके हैं कि हैंस क्रिश्चियन ओर्स्टेड ने जब इलेक्ट्रिक करंट कैरिंग वायर के पास एक फ्री मूविंग कंपास रखा था तो उस करंट कैरिंग वायर की वजह से फ्री मूविंग magnet जो कंपास में था उस पर फोर्स लग रहा था, जिसकी वजह से कंपास नीडल में मूवमेंट हो रहा था। मतलब जब करंट कैरिंग वायर, मान लीजिए करंट कैरिंग वायर है, इसके पास जब ओर्स्टेड ने एक कंपास रखा जिसका नीडल जो है वो magnet का बना होता था, ठीक है, ये मान लीजिए नीडल है, ठीक है। तो जब इस करंट कैरिंग वायर में करंट फ्लो होता था तो ये नीडल क्या हो रहा था, डिफ्लेक्ट हो जा रहा था, मतलब मूव कर जा रहा था। इससे ये लग, उन्होंने देखा कि जब करंट कैरिंग वायर में करंट फ्लो होगा तो इस करंट कैरिंग वायर की वजह से इस नीडल पे, इस magnet पे फोर्स एग्जर्ट होगा, ठीक है। तो यही एक्सपेरिमेंट देख के जो एंड्रयू मैरी एम्पियर ने सोचा कि इसका अपोजिट एक्शन भी पॉसिबल है, क्योंकि न्यूटन थर्ड लॉ बोलता है कि every action has equal and opposite action. अगर करंट कैरिंग वायर इस magnet पे फोर्स लगा सकता है तो ये magnet अगर स्ट्रांग हो तो ये इस magnet द्वारा इस करंट कैरिंग वायर पे भी एक फोर्स लग सकता है, ठीक है। तो उन्होंने एक्सपेरिमेंट किया कौन सा, kicking wire experiment. उन्होंने देखा कि जब किसी, जब भी किसी स्ट्रांग magnet के बीच अगर हम free moving current carrying wire को रखा जाता था तो उस magnet द्वारा उस वायर पे फोर्स एग्जर्ट हो रहा था, जिसकी वजह से वायर क्या कर रहा था, मूव कर जा रहा था। जैसे कि हम इस एक्सपेरिमेंट में देखने जा रहे हैं, इसमें पहले हम देखते हैं क्या-क्या इस एक्सपेरिमेंट लगा है हमारे पास, ठीक है। तो पहले हमारे पास एक flexible copper wire A B चाहिए, ठीक है, जो कि एक टी सपोर्ट से सस्पेंडेड हो। मतलब हमको एक कॉपर वायर चाहिए, मान लीजिए एक कॉपर वायर है ए बी, यहाँ पे देखिए ए बी एक कॉपर वायर है, ठीक है, जो क्या है टी सपोर्ट पे, टी सपोर्ट से ज्वाइंट है, ठीक है। और ऐसा ज्वाइंट होगा, ये फ्लेक्सिबल ज्वाइंट होगा, ताकि ये वायर क्या हो, ये यहाँ पे पहले ये वायर मान लीजिए यहाँ पे है, वो मूव करके आगे पीछे हम आराम से जा सके। अगर इस पर थोड़ा सा भी फोर्स लगे तो ये वायर क्या कर सके, मूव कर सके, इसलिए इसको ज्वाइंट किया जाएगा, एक फ्लेक्सिबल ज्वाइंट किया जाएगा टी सपोर्ट पे, ठीक है।
तो lower end of B where just touch the surface of mercury, इस, इस एंड का जो लोअर एंड होगा, जैसे यहाँ पे देखिए ये एंड पहले यहाँ पे था, ठीक है, जैसे यहाँ पे है, वो क्या करेगा, इसका जो लोअर एंड है वो मरकरी पे टच करेगा। ये मान लीजिए वेसल है जो मरकरी से भरा हुआ है, मरकरी इसलिए लेते हैं हम क्योंकि ये गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है, ये करंट को आराम से फ्लो करा सकता है, ठीक है। तो इस वायर का एक एंड क्या होगा, बी पे मतलब कॉपर में डिप होगा, टच करेगा, ठीक है। और दूसरा एंड क्या होगा, ये बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्ट होगा, ठीक है। और बैटरी का जो निगेटिव टर्मिनल है वो कहाँ पे होगा, मरकरी में डिप कर दिया जाएगा, मरकरी में उसको डुबा दिया जाएगा, ताकि हमारा सर्किट क्या हो, कंप्लीट हो जाए और हमारा करंट आसानी से फ्लो हो सके, ठीक है। तो जब करंट फ्लो होने लगता था तो क्या होता था, इस magnet द्वारा इस कॉपर वायर पे क्या होता था, फोर्स एग्जर्ट होता था। तो ये कॉपर वायर पहले बी पे था, ठीक है, जब फोर्स एग्जर्ट होता था तो क्या होता था, ये बी से बी डैश पे मूव कर जा रहा था, ठीक है। तो जब भी करंट फ्लो होता था तो ये बी से बी डैश पे चेंज हो जाता था। अब बी डैश पे जाते ही क्या होता था, इसका एंड जो है बी जो था वो मरकरी से टच नहीं होता था, मरकरी से दूर चला जाता था, ठीक है। तो हमारा सर्किट क्या होता था, इनकम्प्लीट हो जाता था। इनकम्प्लीट हो जाना मतलब कि हमारा सर्किट क्या होता था, ब्रेक हो जाता था। ब्रेक हो, ब्रेक हो जाने की वजह से हमारा करंट फ्लो होना बंद हो जाता था, ठीक है। जब सर्किट कंप्लीट होगा तभी ना करंट फ्लो होगा। तो हमारा जब बी डैश पे हमारा वायर मूव कर जाता था तो हमारा करंट फ्लो नहीं हो रहा था। करंट जब फ्लो नहीं होता था तो इस magnet द्वारा फोर्स एग्जर्ट नहीं हो रहा था। अब फोर्स जब एग्जर्ट नहीं होता तो ये बी डैश पे जो वायर पहुंचा है वो फिर से अपने पोजीशन बी पे पहुंच जाता था, ठीक है। तो जब भी करंट फ्लो होता था तो ये बी डैश पे पहुंच जाता था, और जब ये बी डैश पे जाते ही करंट जब ब्रेक डाउन हो जाता था तो ये बी पे पहुंच जाता था, ठीक है। तो positive end of battery is connected to end A where ये बताया गया है कि जो पॉजिटिव एंड है बैटरी का वो ए से कनेक्ट है वायर के, और negative terminal is dip in the mercury vessel, और निगेटिव टर्मिनल क्या है, मरकरी वेसल पे डिप्ड था। सो और सर्किट इज कंप्लीट, हमारा सर्किट कंप्लीट हो जाता था, ठीक है। उसके बाद when current flow in wire the wire A B is kicked forward direction and the lower end B reaches the position B. वही मैंने ब-, जैसे बताया कि जब भी करंट फ्लो होता था तो हमारा ए बी जो वायर था वो किक्ड हो रहा था, उसको उस पर फोर्स लग रहा था, जिसकी वजह से जो एंड बी था वो बी डैश पे पहुंच जाता था, ठीक है। It show that when current carrying conductor is placed in magnetic field a mechanical force is exerted on conductor which is perpendicular to direction of current and perpendicular to direction of magnetic field. तो ये शो कर रहा है कि जब भी हमारा current carrying conductor magnetic field में रखा जाएगा तो उस पर एक मैकेनिकल फोर्स एग्जर्ट होगा, ठीक है, जो कि magnetic, current carrying conductor, current के डायरेक्शन और Magnetic field के डायरेक्शन के परपेंडिकुलर होगा। मतलब अगर करंट कैरिंग conductor का, करंट का जो डायरेक्शन है वो नीचे की तरफ है और हमारा Magnetic field का डायरेक्शन किधर है, नॉर्थ से साउथ है, तो हमारा जो फोर्स लगेगा वो आगे की तरफ लगेगा, ठीक है। जैसा कि हम इस एक्सपेरिमेंट में देखते हैं, इस, इसमें देखते हैं कि जैसे देखिए ये हमारा क्या है, magnet है, नॉर्थ और साउथ, ठीक है।
और ये हमारा conductor है मान लीजिए, ठीक है। तो हमारा magnet का फोर्स किधर से लगेगा, नॉर्थ से साउथ की तरफ लगेगा, ठीक है। अब देखिए जब ये बैटरी से कनेक्ट होगा तो क्या होगा, इस पर फोर्स लग रहा है। देखिए फोर्स लगने की वजह से क्या हो जा रहा है, ये आगे की तरफ मूव कर जा रहा है, ठीक है। और अगर हम इस बैटरी का बैटरी का टर्मिनल अगर हम अपोजिट कर दें, देखिए ये बैटरी अगर उठा के हम क्या करें, इसको रिवर्स कर दें, बैटरी का देखिए बैटरी का डायरेक्शन चेंज कर दिए तो हमारा जो फोर्स लगेगा वो बैकवर्ड की तरफ लगेगा। तो हमारा जो करंट कैरिंग conductor है वो बैकवर्ड की तरफ मूव कर रहा है। तो मतलब अगर हम करंट का डायरेक्शन चेंज करेंगे तो हमारा जो फोर्स होगा, फोर्स का डायरेक्शन भी क्या होगा, चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो हम डायरेक्शन कैसे देखते हैं, जैसे यहाँ पे देख लीजिए हमारा ये फोर्स लग रहा है, फोर्स का डायरेक्शन मान लीजिए इधर लग रहा है, कैसे मालूम चलेगा, Magnetic field का डायरेक्शन देखिए ऊपर की तरफ है, नॉर्थ से साउथ की तरफ है, करंट का डायरेक्शन इस डायरेक्शन में है, तो हमारा फोर्स किधर लगेगा, बैकवर्ड डायरेक्शन में, ठीक है। अगर हमारा करंट की डायरेक्शन ये उल्टा हो जाता तो कैसा जाता, देखिए अगर हम बैटरी बैटरी का पावर बढ़ा दें तो हमारा जो फोर्स होगा वो भी क्या होगा, ज़्यादा एग्जर्ट होगा। देखिए यहाँ पे बैटरी अगर हम चार सेल कर दिए तो हमारा फोर्स एग्जर्ट होगा वो भी ज़्यादा होगा। अब बैटरी का डायरेक्शन जब चेंज कर रहे हैं तो क्या होगा, हमारा डायरेक्शन भी, फोर्स का डायरेक्शन भी चेंज हो जा रहा है, ठीक है। अब इसका डायरेक्शन जो है उन वो कैसे मालूम चला, किसने दिया, उसके बारे में देखते हैं। तो हमारा फोर्स का डायरेक्शन कैसे मालूम चलता है, वो fleming left hand rule से मालूम चलता है, ठीक है। तो fleming left hand rule ये बताता है कि अगर हम अपने लेफ्ट हैंड को, लेफ्ट हैंड के थंब को, फोर फिंगर को और सेंटर फिंगर को क्या करें, म्यूचुअली परपेंडिकुलर स्ट्रेच करें, मतलब एक दूसरे के 90 डिग्री पे हम क्या करें, उसको स्ट्रेच करें। मान लीजिए ये क्या है, फोर फिंगर है, ये नीचे आपका क्या क्या है, सेंटर फिंगर है और थंब हमारा इस डायरेक्शन में है। तो क्या होगा, हमारा जो फोर फिंगर होगा अगर हम Magnetic field के डायरेक्शन में शो कर रहा है, ठीक है, हमारा जो फोर फिंगर ये मान लीजिए फोर फिंगर एफ से होता है तो Magnetic field एफ से होगा, ठीक है ना, Magnetic field भी एफ से होगा। तो हम याद रखेंगे कि फोर फिंगर किस डायरेक्शन में हमको शो करना है, वो Magnetic field के डायरेक्शन में करना है, ठीक है। और सेंटर फिंगर सी से होता है तो करंट भी सी से होता है, तो हमारा सेंटर फिंगर किस डायरेक्शन में हमको रखना है, करंट के डायरेक्शन में रखना है, ठीक है। और दोनों क्या होगा, परपेंडिकुलर होगा। तो अगर Magnetic field को हम फोर फिंगर के डायरेक्शन में रखें, करंट को हम सेंटर फिंगर के डायरेक्शन में रखें, तो हमारा जो फोर्स होगा, ठीक है, वो हमारा किस डायरेक्शन में होगा, थंब के डायरेक्शन में होगा, ठीक है। तो हमारा फोर्स जिस डायरेक्शन में होगा उसी डायरेक्शन में हमारा मोशन होगा, तो इसलिए जो थंब होगा वो मोशन या फोर्स को दिखाएगा, ठीक है। यही बोलता है fleming left hand rule, ठीक है। Thank you.